नमस्कार, आप सभी का स्वागत है भाग्यम में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 16 जुलाई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की चतुर्दशी है और आज का वार है रविवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो आद्रा नक्षत्र पूरे दिन और रात्रि दो बज के उनचालीस मिनट तक है, आगे पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा। योग ध्रुव है सुबह आठ बज के इकतीस मिनट तक, आगे व्याघात योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ नहीं है। कोई बड़ी बिजनेस डील या रिश्ते की बात करने वाले थे तो आज के दिन को टाल दीजिएगा। करण विष्टि है सुबह नौ बज के उन्नीस मिनट तक, आगे शकुन करण रहेगा रात को दस बज के नौ मिनट तक। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के तैंतीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बीस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद साढ़े चार बजे से लेकर शाम छह बजे के बीच है, जिसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजित मुहूर्त आज ग्यारह बज के उनसठ मिनट से दोपहर बारह बज के चौवन मिनट के बीच है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझ के सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं शाम पांच बज के तीस मिनट और छह बज के पच्चीस मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टाल दें। जाना बहुत जरूरी हो, अनिवार्य यात्रा हो तो फिर परिहार करके निकलें। परिहार बहुत ही सरल है, पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा घी दलिया खा लीजिए या पान खा लीजिए और पांच कदम पीछे चलिए। और जब ये सारी प्रक्रिया आप करें तो भगवान श्री राम या अपने इष्ट का हृदय में ध्यान कीजिए, उनसे प्रार्थना कीजिए और इस दिशा की यात्रा पे निकल जाइए। यात्रा बहुत ही अच्छी रहेगी, मंगलमय रहेगी, कार्य सिद्ध होगा और दिशा शूल आपको नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज का सदुपयोग करने का समय जो है वो है सुबह सात बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बज के पच्चीस मिनट तक, फिर दोपहर दो बज के दस मिनट से तीन बज के पचास मिनट तक, फिर शाम सात बज के बीस मिनट से रात्रि नौ बज के तीस मिनट तक। बाकी सारे दिन की अपेक्षा ये ज़्यादा शुभ और योग कारक समय होता है, तो कुछ अच्छे काम करें, एफर्ट्स करें तो इन समय पे करते हैं तो सफलता के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। आज की चंद्र राशि दर्शकों मिथुन है, यानी चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले आज अपने मित्रों बंधुओं से मिल रहे समर्थन से होंगे प्रबल। वहीं वृष राशि वाले आज कुटुंब के किसी व्यक्ति के साथ व्यापार में साथ जुड़ने की योजना बना सकते हैं। मिथुन राशि वाले बहुत ज्यादा भ्रमित रहेंगे और डबल माइंडेड रहेंगे। कर्क राशि वालों को आज ध्यान रखना है कि आमोद प्रमोद में, मनोरंजन में जरूरत से ज्यादा धन खराब ना हो जाए।
वहीं सिंह राशि वाले किसी मनोकामना पूर्ति का मार्ग पाएंगे और कन्या राशि वालों के पिता संबंधित शुभ सूचना उन्हें प्राप्त हो सकती है। वहीं तुला राशि वाले भाग्य से पाएंगे पूरा पूरा सपोर्ट और वृश्चिक राशि वाले स्वास्थ्य का ध्यान रखें, नाक गले संबंधित पीड़ा आ सकती है। धनु राशि वाले अविवाहितों को मिल सकता है योग्य जीवन साथी और मकर राशि वाले आज दिए हुए धन को वापस पाने की उम्मीद कर सकते हैं। कुंभ राशि वाले जो गणित के छात्र छात्राएं हैं या इकोनॉमिक्स, फाइनेंस या अकाउंट से जुड़े हैं, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। और मीन राशि वालों को अपमानजनक स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो हमारी आपकी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, प्रैक्टिकल अनुभव किसी भी शाब्दिक ज्ञान से या पुस्तकीय ज्ञान से ज्यादा आवश्यक और महत्वपूर्ण होता है। आप जब तक आचरण में नहीं लाते तब तक सारा ज्ञान शब्द विलास ही है। इस पर शास्त्र वचन कुछ इस प्रकार है कि शास्त्रान्यधीत्यापि भवन्ति मूर्खा यस्तु क्रियावान पुरुषे स विद्वान सुचिंतितम चौषधम आतुराणाम न नाम मात्रेण करोत्य रोगम। ये हितोपदेश से शास्त्र में आता है और इसका अर्थ यह है कि शास्त्रों का अध्ययन करने पर भी लोग मूर्ख रह जाते हैं। वस्तुतः विद्वान वो है जो शास्त्रों के ज्ञान को व्यवहार में लाते हैं, यानी उसको प्रैक्टिकल कर लेते हैं। जिस तरीके से औषधि लेने से रोगी रोग मुक्त होता है, ना कि औषधि का नाम मात्र लेने से। यानी ऐसा नहीं होता कि हमने सोच लिया कि औषधि के बारे में या हमें बहुत नॉलेज है कि जुकाम में ये ले लेना चाहिए, खांसी में ये लेना चाहिए, पेट दर्द हो तो ये लेना चाहिए, उससे आपका रोग ठीक नहीं होगा, वो औषधि आपको लेनी पड़ती है। इसी प्रकार से शास्त्रों में बहुत सी अच्छी अच्छी चीज़ें लिखी है, सुबह जल्दी उठना, अपने पूरी दिनचर्या को मैनेज करना, पूजा पाठ, योग प्राणायाम, लेकिन लोग करते नहीं है। यहाँ तक कि लोग इसके बारे में राय देते हैं, सलाह देते हैं दूसरों को, प्रैक्टिकल में नहीं लाते। तो प्रैक्टिकल में जब तक आप नहीं ला रहे हैं उस ज्ञान को, तब तक वो ज्ञान आपके ऊपर बोझ है और आप एक मूर्ख हैं। तो आज की ज्ञान चर्चा का सार यह है कि जो सीखें उसे अपने जीवन में आप प्रैक्टिकल उतारें। तो दर्शकों, अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से और कॉन्फिडेंस से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आप सभी आज सुबह भगवान शिवजी पर केसर मिले हुए जल से अभिषेक करें, गुलाब के 108 पुष्प अर्पित करें और जब ये करें तो प्रत्येक पुष्प के साथ, जैसे आप एक पुष्प हाथ में लें गुलाब का और कहें दारिद्र्य दुख दहनाय नमः शिवाय, दारिद्र्य दुख दहनाय नमः शिवाय, फिर उस पुष्प को भगवान शिव जी पर अर्पित करें। ऐसे 108 पुष्प करने हैं। इसके बाद में आज दोपहर 1:30 से 2:30 बजे के बीच में 5 बिल्व के पौधे आप लगा दीजिए और शाम 7:30 बजे हनुमान जी के मंदिर में लाल रंग की कोई भी मिठाई 2.25 किलो अर्पित करें। उसे फिर छोटे-छोटे बच्चों में, निर्धन बच्चों में, जरूरतमंद बच्चों में बांट दें। आने वाला वर्ष बहुत सुंदर बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं।
ऐसी दर्शकों, अगर विवाह के योग्य रिश्ते नहीं मिल रहे हो या बार बार रिश्ता टूट रहा हो, होती होते विवाह आपके बाकी रह जाते हो, टूट जाते हो, तो ऐसी बाधा दूर करने के लिए आज आप सुबह 10 बजे से लेकर ग्यारह बज के चालीस मिनट के बीच में 36 लौंग लें, 6 कपूर के टुकड़े लें और इसमें हल्दी और चावल थोड़ी थोड़ी मात्रा में मिला लें और फिर माता दुर्गा के सामने इस सारी सामग्री की आहुतियां दें। मंत्र ये रहेगा, जब आहुति देंगे, सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्विते मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। मंत्र फिर से समझिए, सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्विते मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। ऐसे ही अगर आपको संतान प्राप्ति नहीं हो रही है तो आप लौंग और कपूर में अनार के दाने भी मिला दें और इसी मंत्र द्वारा माता दुर्गा को आहुति दें। निश्चित रूप से लाभ होगा। लंबे समय तक करेंगे तो इसके चमत्कार आप स्वयं देखेंगे। ऐसे ही अगर आपका कारोबार ठीक नहीं चल रहा है, कोई नेगेटिविटी बनी हुई है, कोई बहुत ज़्यादा समस्याएं बनी हुई है, तो इन समस्याओं से निकलने के लिए आप लौंग और कपूर में अमलताश के फूल मिला दें। अगर अमलताश के फूल नहीं मिल रहे हैं तो कोई भी पीले रंग का पुष्प आप उसमें मिलाएं और फिर माँ दुर्गा को ओम दुम दुर्गाए सर्व शांति कुरु कुरु स्वाहा, ओम दुम दुर्गाए सर्व शांति कुरु कुरु स्वाहा, इस मंत्र के द्वारा आहुति दें। ये सारी आहुतियां कम से कम 27 की मात्रा में, अधिकतम 108 की मात्रा में आपको देनी है। ऐसे ही यदि दुर्भाग्य ने आपको जकड़ सा लिया है और आपके सारे काम बिगड़ रहे हैं, लगातार हानि हो रही है, तो आज रात्रि में एक छोटा सा उपाय आप करें तो सभी समस्याओं से आप बाहर आएंगे और सफलता की ओर अग्रसर होंगे। इसके लिए करना सिर्फ ये है कि सरसों के तेल में सिके हुए गेहूं का आटा ले लीजिए, पुराने गुड़ से तैयार किए हुए 7 पुए और 7 मदार यानी आग के फूल लें, सिंदूर लें, आटे से तैयार सरसों के तेल का दीपक लें, पत्तल लें और पत्तल नहीं मिलते हैं तो अरंडी के पत्ते ले लें। इन सब पर इन सामान को रखें और समय रहेगा रात्रि दस बज के अड़तालीस मिनट और फिर किसी चौराहे पे जाके इसको आप सामान को छोड़ दें और वहां हाथ जोड़ के कहें कि हे मेरे दुर्भाग्य, मैं तुम्हें यहीं छोड़ के जा रहा हूं, कृपया करके मेरा पीछा ना करना। सामान रखें, बिना पीछे मुड़े आप सीधा अपने घर चले आएं। घर आकर हाथ मुंह धो के या स्नान करके जो भी अपने इष्ट की पूजा है वो कीजिए। बहुत जल्दी आप समस्याओं से बाहर आएंगे। बहुत सारी चीज़ें आपकी जो परेशानियां थी वो आपके पीछे छूट जाएंगी। ऐसे दर्शकों, बहुत बार यूं होता है कि किसी बहुत प्रभावशाली या शक्तिशाली व्यक्ति से शत्रुता हो जाती है। अब सीधे सीधे हम उससे लड़ नहीं सकते, जीत नहीं सकते, तो अच्छा ये रहता है कि इस शत्रुता का अंत हो और जो संबंध है वो फिर से सामान्य बन जाए। इसके लिए आज आप एक छोटा सा उपाय करें। करना यह है कि कुछ सामग्री आप किसी पंसारी की दुकान से खरीद लें, जैसे कि तगर, कूट, केसर, हड़ताल, काले धतूरे की जड़, मेनसिल, गोरोचन, लाल चंदन, कपूर, फिर इन सबको पीस लें और भगवान शिवजी पर चढ़े हुए गौ माता के घी में इस पूरी सामग्री को मिला लें। अब इस सामग्री को अपने सामने रखें और अपने इष्ट मंत्र या फिर माता दुर्गा के 32 नामों का जाप करें। या तो अपने जो भी गुरु मंत्र करते हैं, इष्ट मंत्र करते हैं, उसका आप अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। नहीं तो अच्छा ये रहेगा कि माँ दुर्गा के जो 32 नाम स्तोत्र है उसका पाठ करें और धूप बत्ती करके और फिर इस सामग्री में से थोड़ा सा तिलक लेके अपने सिर पे, अपने ललाट पे तिलक लगाएं और उस विरोधी से जिससे शत्रुता है, नाराजगी चल रही है, उनसे मिलने जाएं। निश्चित रूप से अनुकूल परिणाम मिलेंगे। जो शत्रुता थी वो धीरे धीरे एक समाधान की ओर आगे बढ़ेगी, बातचीत से मामला सुलझ जाएगा। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं का अंत करेंगे और आपको बहुत जल्दी सफलता की ओर अग्रसर करेंगे। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक दिल्ली से भास्कर जी की। 9 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे का इनका जन्म है, सुबह नौ बज के चालीस मिनट दिल्ली। और प्रश्न किया है कि लव मैरिज के योग हैं क्या और विवाह कब है। देखिए भास्कर जी, आपका लग्न वृश्चिक है और पंचमेश गुरु और लग्नेश मंगल आमने सामने दृष्टि संबंध बना रहे हैं। साथ ही साथ सप्तम यानी विवाह भाव में उच्च का चंद्रमा है और ये तीनों चीजें दर्शा रही है कि आपका प्रेम विवाह होगा और विवाह के पश्चात भाग्योदय भी तय है। आप मंगल राहु की युति के जो दोष है उसकी शांति करवा लीजिए। ये जो दोष है आपकी जन्म पत्रिका में बहुत परेशान कर सकता है, करियर में भी और निजी जिंदगी में भी। ऐसा आप इनका उपाय कर लेंगे तो जीवन में समस्याएं नहीं आएंगी। आपके विवाह के जो योग हैं वो मार्च 2024 से मार्च 2025 के बीच में रहेंगे, उस दौरान आपकी शादी हो जाएगी। आज की दूसरी पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक नंद किशोर जी की बांसवाड़ा से। 8 फरवरी उन्नीस सौ बहत्तर का इनका जन्म है, सुबह छह बज के छत्तीस मिनट बांसवाड़ा। प्रश्न किया है दूसरे विवाह का योग कब तक है। देखिए नंद किशोर जी, आपका मकर लग्न है जिसमें षष्ठेश बुध, अष्टमेश सूर्य और राहु के साथ बैठा है और ये तीनों सप्तम यानी विवाह भाव में बैठे केतु पर सीधी दृष्टि डाल रहे हैं। इस विवाह भाव पर शनि और मंगल की भी सीधी दृष्टि आ रही है और सप्तम का जो मालिक है यानी विवाह भाव का जो मालिक है वो चंद्रमा है और वो नीच राशि में बैठा है। तो ऐसे में पत्नी की ऐसे में मृत्यु हो जाती है या फिर तलाक हो जाता है। और आगे भी इन ग्रह योगों के चलते आपके वैवाहिक जीवन से कोई भी सुख आपकी जन्म पत्रिका में नहीं है। हालांकि आपके अब विवाह का जो योग है वो नवंबर 2023 से फरवरी 2024 के बीच है, तो आप अगर करते हैं तो सोच समझ के कीजिएगा। तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया है, इसे अपने जीवन में उतार कर अपने जीवन को धीरे धीरे शिवमय, सत्यमय और आनंदमय बनाएंगे।
मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि आप जब हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण भी हो और आपकी मनोकामना पूर्ति अवश्य हो। साथ ही साथ एक निवेदन कि श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में करें, जिससे कि जो प्रकृति है, जो भगवती हमारे सामने है, इनकी सेवा अवश्य हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम भाग्यम में और भाग्यम के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज के हमारे दिन को हम और भी खूबसूरत कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, आप तो जानते ही हैं कि हम सबकी जिंदगी में कोई ना कोई चैलेंज होता ही होता है। ऐसे में हम गाइडेंस लेते हैं कि किस तरह से चैलेंजेस से हम ओवरकम इजीली कर सकें। और ये रीडिंग जो हम करते हैं ये 1 से लेकर 9 मूलांक तक होती है। कौन सी रीडिंग होगी आपकी? यदि आपने हमारे कार्यक्रम को नया ज्वाइन किया है तो उदाहरण देकर आपको समझाना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 11 यानी कि 11, तो 1 और 1 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 2, तो 2 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 16 जुलाई 2023 और आज की तारीख 16 को जब हम जोड़ेंगे, 1 और 6 को जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर 7, तो 7 होगा आज की तारीख का मूलांक। और नंबर 7 जिनके स्वामी हैं केतु, तो कहीं ना कहीं आज के हमारे जातकों के ऊपर 1 से लेकर 9 मूलांक तक के जातकों पर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है, हम आज के कार्यक्रम में जानेंगे। आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक 1 के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं 16 जुलाई 2023 के लिए। मूलांक 1 के लिए हमें कहा जा रहा है, मां काली का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन मां काली की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। ऊर्जाएं बहुत पावरफुल हैं, शेकी एनर्जीज हैं, उग्र एनर्जीज हैं। ऐसे में आपको थोड़ा सा आज अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा। बहुत ज़्यादा क्रोध आपको नहीं करना है, बहुत ज़्यादा आपको डिप्रेसिव एनर्जी में नहीं आना है, अपने ईगो को बीच में नहीं लाना है, क्योंकि आज का जो दिन है आपके हाथ से कोई ऐसी चीज़ आपकी ज़िंदगी से, आपकी लाइफ से जाएगी जो आपके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी। फिर वो चाहे कोई व्यक्ति हो, कोई वस्तु हो, कोई परिस्थिति हो। कुल मिला के जब माँ काली की कृपा होती है तो माँ काली की कृपा आने पर स्वतः ही जो शत्रु होते हैं या शत्रु समान जो हमारी नकारात्मक पैटर्न्स होते हैं, हमारी आदतें होती हैं, कुछ ऐसी वस्तुएं जो होती हैं, वो स्वतः ही हमारे जीवन से चली जाती हैं। साथ ही साथ आज जो है शत्रुओं पर भी आपको विजय प्राप्त होगी। आपके जो आलोचक होंगे वहां पर भी आप जो है उनसे जीतेंगे। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 16 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है गोल्डन अपॉर्चुनिटी का कार्ड है। मूलांक दो से कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कोई एक ऐसी अपॉर्चुनिटी प्राप्त हो सकती है जो कि कहीं ना कहीं आपके व्यवसाय से जुड़ी हो सकती है, आपकी ज़िंदगी का एक बहुत अहम फैसला आज जो है आप कर सकते हैं जिसका कि आपको दीर्घकालीन लाभ प्राप्त होगा। बस आपको क्या करना है, आपकी जो सबसे बड़ी कमजोरी है वो है आपके इमोशंस। तो आपको अपने इमोशंस पर कंट्रोल रखना बहुत ज़रूरी है। कहीं ना कहीं इमोशनल फूल नहीं बनना है, बल्कि बहुत शांत भाव से ऐसी अपॉर्चुनिटी को आपको ग्रैब करना है जो परमात्मा आपको दे रहे हैं, और कुल मिला के धन्यवाद से भरे रहना है। अगर आज आप इमोशनली डिसबैलेंस हुए तो कहीं ना कहीं आते हुए इस ब्लेसिंग को भी आप ब्लॉक कर देंगे। तो आपको क्या करना है, इमोशनल बैलेंस होने के लिए सबसे ज़्यादा लिक्विड कंज्यूम करना है। बहुत आसान सा उपाय बता रही हूँ, कोई खर्चा नहीं लगना है। पानी, जिस वक्त आप इमोशनल फील करें तुरंत आपको जल ग्रहण करना है। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 16 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमें कहा जा रहा है माँ सरस्वती का कार्ड है, माँ सरस्वती की कृपा आप पर बनी है। देखिए चूंकि आज जो है नंबर सात हो रहा है, आज का जोड़ना केतु का है, तो कहीं ना कहीं माता से संबंधित भी है और हम माँ डिवाइन मदर एनर्जी से ही हम गाइडेंस ले रहे हैं। तो पहले माँ काली आई और अब जो है माँ सरस्वती जो है उन्होंने अपना प्रकट किया है। तो माँ सरस्वती की कृपा आपके साथ है। आज स्पेशली वो लोग जो कि विद्यार्थी हैं, बहुत अच्छा दिन गुजरेगा। अगर किसी प्रकार का कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है तो वहाँ पर आपको सफलता प्राप्त होगी। बहुत अच्छा समय है विद्या अर्जन करने का, ज्ञान प्राप्त करने का। इसके अलावा वो लोग जो कि कहीं ना कहीं आर्टिस्टिक फील्ड से कनेक्टेड हैं उनके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। साथ ही साथ अगर आप राइटर हैं, आप लिखने का काम करते हैं या आप कुछ क्रिएटिव काम करते हैं तो डिवाइन मदर एनर्जी की कृपा आपके साथ बनी हुई है और आप कुछ ऐसा स्पेशल आज करने वाले हैं जो कहीं ना कहीं लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 16 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें कहा जा रहा है ब्लॉसमिंग का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको बिल्कुल भी हड़बड़ाना नहीं है, जल्दबाजी नहीं करनी है, बल्कि आपने जो है अपनी लाइफ में आप आगे बढ़ने के लिए जो भी आपने कुछ प्लानिंग्स की हैं, जो भी आपने तैयारियां की हैं, उसमें आप धीरे धीरे जो है ग्रो कर रहे हैं। तो कुल मिला के आप बिल्कुल सही मार्ग पे चल रहे हैं, लेकिन इस मार्ग पे जहां पर आप हैं वहां पर हड़बड़ी करने से अपने काम को आप बिगाड़ सकते हैं। तो बिल्कुल भी आपको हड़बड़ी नहीं करनी है, बल्कि अपने आप को आपको बहुत आज कंट्रोल्ड रखना है, बहुत ज़्यादा आपको बैलेंस रखना ज़रूरी है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 16 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमें कहा जा रहा है, फिर से ब्लॉसमिंग का कार्ड आया है, मूलांक चार के लिए भी आया था, मूलांक पांच के लिए रिपीट हुआ है। और मूलांक पांच के जातकों को कहा जा रहा है कि जो भी कुछ आपने प्रोसेस स्टार्ट किए हैं, किसी भी प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू किया है, अपने लक्ष्य पर काम करना आपने शुरू किया है, या आपने किसी नई कंपनी को ज्वाइन किया है, किसी नए प्रोजेक्ट पर आप काम कर रहे हैं, तो कुल मिला के आपको कहा जा रहा है कि आपकी जो शुरुआत है वो बहुत सही हुई है, स्टिल आप अभी भी सही मार्ग पे चल रहे हैं, तो किसी भी प्रकार की आपको चिंता नहीं करनी है, किसी भी प्रकार की बेचैनी या आपको बहुत ज़्यादा हड़बड़ी नहीं करनी है, क्योंकि ऐसा करने से आपके कार्य पर, आपकी ग्रोथ पर इफेक्ट पड़ सकता है। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि आपको ओवर थिंकिंग भी नहीं करनी है, क्योंकि ओवर थिंकिंग की वजह से भी आपके कार्यों में ब्लॉकेज आ सकता है। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 16 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, इजी डज it, ऊना का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कोई महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना है। अगर आप कोई भी महत्वपूर्ण काम आज के दिन करने जा रहे हैं, खास तौर पर कोई महत्वपूर्ण निर्णय आपको लेना है, या फिर आपको कहीं इन्वेस्टमेंट करना है, कहीं प्रॉपर्टी संबंधित या व्यवसाय संबंधित, कहीं पर भी अगर आपका वित्तीय कोई भी कार्य है, तो उसमें आपको बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करनी है, बल्कि इजी गोइंग वे में जो भी आप काम कर सके वही आपको करना है। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखना है। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 16 जुलाई 2023 के लिए। आज की तारीख का जो जोड़ है वो भी है नंबर सात और मूलांक सात की हम रीडिंग कर रहे हैं। हमें गाइड किया जा रहा है, सेंसिटिविटी का कार्ड है, माँ तारा की कृपा आपके ऊपर है और माँ आपसे कह रही हैं कि आज के दिन आपको किसी भी प्रकार की ऐसी परिस्थिति से दूर रहना है जहां पर किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी हो। इसका अर्थ साफ है कि अगर किसी प्रकार के वाद विवाद से अपने आप को दूर रखें, कहीं पर अगर आपसी झगड़ा हो रहा हो या वैचारिक मतभेद हो तो वहां पर आपको बीच में ज़बरदस्ती नहीं आना है, आपको अवॉइड करनी है ऐसी कोई भी परिस्थिति जो कि आपके लिए ठीक नहीं है या आपकी रेपुटेशन पर बात आती है। कुल मिला के आत्मसम्मान बनाए रखें। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 16 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमसे कहा जा रहा है, बाउंड्रीज का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि अपनी क्षमता से अधिक कार्य नहीं करना है और साथ ही साथ दूसरों को खुश करने के लिए कि दूसरे लोग खुश हो जाएं, आपके आपको अप्रिशिएट करें, इसके लिए कोई भी ऐसा कार्य ना करें जो कि आपकी क्षमता से बढ़कर हो। कहीं ना कहीं आप आपकी अपनी रेपुटेशन को आप बीच में ना आने दें। अगर आपको कोई कार्य आप नहीं कर पा रहे हैं, कहीं अगर आपकी कमिटमेंट जो है वो आप पूरी नहीं कर सकते हैं तो बड़े ही प्रेम पूर्वक आपको उस कार्य के लिए मना करना होगा। आज के दिन आपको अपनी बाउंड्रीज का ख्याल करना है, नो कहने की आदत डालनी है। किसी भी कार्य को दूसरों को खुश करने के लिए केवल हाँ ना करें, कमिटमेंट कर, झूठे कमिटमेंट ना करें, बल्कि इससे दीर्घकालीन आपको नुकसान हो सकता है। तो कुल मिला के आज आपको अपनी सेल्फ इमेज पर काम करना है। आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा माँ भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं 16 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमें कहा जा रहा है इजी डज का कार्ड है। कहीं ना कहीं आज की जो एनर्जीज है वो हैं तो बड़ी पावरफुल, लेकिन वो एनर्जीज जो हैं वो चाह रही हैं कि आप बहुत स्लो और इजी गोइंग प्रोसेस में काम करें। मूलांक 9 के जातकों को स्पेशली कहा जा रहा है कि हड़बड़ी नहीं करनी है, सोच समझकर कोई भी फैसला लेना है। अगर आप वित्तीय संबंधी मामलों की बात करें या फिर अगर आपके व्यवसाय की बात करें तो कहीं पर भी पैसा नहीं फंसाना है। खास तौर पर आपको उधार देना नहीं है और उधार लेना भी नहीं है, इस बात का भी आप ख्याल रखें। तो कुल मिला के आज के दिन साथ ही साथ आपको बोलते वक्त भी अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना है। ऐसा कोई भी बात अपनी जाहिर नहीं करनी है जो आपके लिए आगे जाके आपके लिए नुकसान का कारण बने। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, आप लोग हमेशा सुखी रहें, आपका मंगल हो। मैं मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।